नमस्कार, आप देख रहे हैं News World India का खास शो yeh hai india, और हर बार की तरह एक बार फिर हाजिर हूं मैं पारुल। सपना तो मैंने भी बहुत बड़ा देखा था, लेकिन शहर की पगडंडियों पर जब मैं अपना भविष्य तलाशने निकलता तो मेरा बचपन कहीं खो गया। आलम ये हुआ कि ना बैग में किताब आई और ना हाथ में कलम आई। लाचारी गरीबी की मार से मेरा नन्हा कोमल बचपन कहीं खो सा गया। नहीं रहने का ठिकाना फुटपाथ पर ही अब मेरा घर हो गया। जी हाँ, कविता की पंक्तियां अच्छी हैं, लेकिन इसके मायने निकाले जाएं तो बचपन की राहों पर अंधकार खड़ा कर देती हैं। वर्ल्ड child labour day निकल गया, लेकिन कोरोना के साथ नन्हे मुस्कुराते चेहरों पर उदासी दे गया। तो क्यों ना बात आज मासूमों के उन सपनों की की जाए जो भूख तले दबकर गुमनामी के अंधेरे में खो जाते हैं। इन मासूम आंखों में भी सपने तो पलते हैं, लेकिन पेट की भूख तले सपनों का गला दब जाता है। खेलना तो इन्हें भी आता है खिलौने से, लेकिन इनकी किस्मत की लकीरें कुछ ऐसी बनी कि गुमनामी के अंधेरे में राह भटक गई। और वो भी ऐसे वक्त में जब कोरोना ने दुनिया भर की तस्वीर ही उलट दी। लाखों लोगों की जान गई, हजारों लोग बेरोजगार हो गए, कोई भूख से तड़प तड़प कर मर गया। चिताओं के उठते गुब्बार ने आसमान का रंग बदल दिया। शमशान की तपिश ने इंसानों की जिंदगी में मौत का सैलाब ला दिया। लेकिन कोविड नाइनटीन के बीच बाल मजदूरी जैसे गंभीर मुद्दे को दुनिया को नहीं भूलना चाहिए। महामारी के इस दौर में परिवार पर आर्थिक दबाव बढ़ता चला गया और वो बच्चों से श्रम कराने को मजबूर होते दिख रहे हैं। दुनिया में इस वक्त कोरोना वायरस महामारी की चर्चा है। हर रोज मरने वालों और संक्रमितों के नए-नए आंकड़े सामने आ रहे हैं। भारत ही नहीं, दुनिया के तमाम देशों के लिए बाल श्रम बड़ी समस्या है, जहां इसके खिलाफ कानून तो है, लेकिन फिर भी बाल मजदूरी धड़ल्ले से हो रही है। मानव तस्कर हो या फिर आपराधिक गुट, बच्चों को बाल श्रम में धकेल रहे हैं। भारत में बाल श्रम विरोधी सख्त कानून है, लेकिन आपको ईंट भट्टों पर निर्माण कार्यों जैसे कामों में बच्चे काम करते मिल ही जाएंगे। हालांकि आपको शहरी इलाकों में तो नहीं मिलेंगे, लेकिन देश में ग्रामीण इलाकों में बच्चों से अब भी काम कराया जाता है। भारत में सरकारी और सामाजिक स्तर पर बाल श्रम के खिलाफ जागरूकता फैलाने का काम हो रहा है, लेकिन इस पर अब तक अंकुश नहीं लग पाया है। बाल मजदूरी पर अंकुश नहीं लग पाना अपने आप में गंभीर सवाल पैदा करता है। क्या सिस्टम में कोई गड़बड़ी है या फिर कानून का पालन कराने वाले इस विषय पर गंभीर सोच नहीं रखते हैं?
भारत समेत ज्यादातर देशों में बाल मजदूरी पर प्रतिबंध है, लेकिन खुलेआम बच्चों से मजदूरी कराई जाती है। देश की राजधानी दिल्ली में ही आपको चाय की छोटी दुकान हो या फिर मोटर वर्कशॉप हो, यहाँ आपको एक छोटा बच्चा हेल्पर के तौर पर दिख ही जाएगा। लोग भी इसे नॉर्मल ही मानते हैं, वो बच्चा सिर्फ सहायता कर रहा है, लेकिन वो सहायता नहीं कर रहा, बल्कि 9 से लेकर 10 घंटे तक मजदूरी करता है। 12 जून अंतर्राष्ट्रीय बाल श्रम विरोधी दिवस पर देश के नेता और अधिकारी अब तो ट्वीट के जरिए संदेश देते हैं, लेकिन वो सिर्फ संदेश भर रह जाता है। अगले ही दिन किसी और विषय पर उन्हीं नेताओं, उन्हीं अधिकारियों का ट्वीट आ जाता है। भारत जैसे विकासशील देशों में बाल श्रम के खिलाफ स्पष्ट नीति बननी चाहिए ताकि कोई भी बच्चा मजदूरी के लिए मजबूर ना हो। बाल मजदूरी को 2025 तक खत्म करने का लक्ष्य रखा गया है, लेकिन 2020 के 6 महीने तो कोरोना वायरस से जूझते हुए ही बीत गए। भविष्य की गोद में कोरोना वायरस को लेकर क्या छिपा है, कोई नहीं जानता। ये महामारी सिर्फ स्वास्थ्य और अर्थव्यवस्था से जुड़ा संकट नहीं है, बल्कि इन बच्चों के भविष्य का भी सबसे बड़ा संकट है। सरकार और गैर लाभकारी संगठनों के हालिया प्रयासों से हजारों बच्चों को बाल मजदूरी के चक्रव्यूह से मुक्त कराया जाता है, लेकिन हालात संतोषजनक नहीं है। हाल के सालों में भारत ने बाल मजदूरी के खिलाफ कई अभियान भी चलाए। अभियान के तहत ऐसे कारखानों पर कार्रवाई भी की गई जहां चूड़ियां, जूते की सिलाई और कपड़ों पर सितारे लगाने का काम किया जाता था। सतर्कता में इस काम को सिर्फ धूमिल किया है। बाल अधिकार कार्यकर्ताओं का कहना है कि कार्रवाई की वजह से बच्चों को बड़े पैमाने पर काम पर लगाने वाले उन्हें छोड़ देते हैं, जिस वजह से वो अवैध कामों में फंस जाते हैं। भारतीय श्रम कानून के मुताबिक 15 साल से कम उम्र के बच्चों से श्रम कराना गैर कानूनी है, लेकिन स्कूल के बाद वो परिवार के व्यवसाय में हाथ बटा सकते हैं। इस प्रावधान का नियोक्ता और मानव तस्कर व्यापक रूप से शोषण करते हैं। बिहार जैसे राज्यों में जहां साढ़े चार लाख बच्चे मजदूरी करते हैं, वहां ऐसे तंत्र तैयार किए जा रहे हैं जिससे बाल श्रम को मैप किया जा सके। पूरे देश में 5 से 14 साल तक की उम्र वाले कामकाजी बच्चों की संख्या करीब 44 लाख है। अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन और unicef की एक नई रिपोर्ट के अनुसार दुनिया भर में बाल मजदूरी में बच्चों की संख्या बढ़कर 16 करोड़ हो गई है, जो दो दशक में पहली बार बढ़ी है और कोविड 19 की वजह से अभी लाखों और बच्चे बाल मजदूरी के जोखिम में हैं। Report child labour global estimate 2020 ट्रेंड्स एंड रोड्स फॉरवर्ड विश्व बाल श्रम निषेध दिवस से ठीक दो दिन पहले जारी की गई। इसमें कहा गया कि बाल मजदूरी को रोकने की दिशा में प्रगति 20 साल में पहली बार अवरुद्ध हुई है, जबकि साल 2000 से 2016 के बीच बाल श्रम में बच्चों की संख्या 9 करोड़ कम हुई थी। रिपोर्ट में बाल मजदूरी में 5 से 11 साल के उम्र के बच्चों की संख्या में बढ़ोतरी की ओर इशारा किया गया है, जो पूरी दुनिया में कुल बाल मजदूरों की संख्या की आधे से अधिक है। रिपोर्ट के अनुसार दुनिया भर में बाल श्रम में बच्चों की संख्या बढ़कर 16 करोड़ हो गई है। इसमें पिछले चार साल में चौरासी लाख की वृद्धि हुई है। कोविड 19 के प्रभाव की वजह से लाखों और बच्चे बाल श्रम की ओर आने के जोखिम में हैं। unicef इंडिया की प्रतिनिधि डॉक्टर यास्मीन अली हक ने कहा कि कोरोना वायरस महामारी साफ तौर पर बाल अधिकार के लिए संकट के रूप में उभरी है, जिससे कई और परिवारों के अत्यंत गरीब होने के कारण बाल श्रम बढ़ने का जोखिम और बढ़ गया है। वर्तमान में देश के कई क्षेत्रों में छोटे स्तर पर होटल, घरों और फैक्ट्रियों में काम करा रहे अलग-अलग व्यवसाय में मजदूरी कर हजारों बाल श्रमिकों ने अपने बचपन को खो दिया, जिन्हें ना तो किसी कानून की जानकारी है और ना ही पेट पालने का कोई और तरीका पता है। मध्य प्रदेश से लेकर उत्तर प्रदेश, राजस्थान, जम्मू कश्मीर, तमिलनाडु, महाराष्ट्र, केरल, आंध्र प्रदेश, असम, त्रिपुरा और संपूर्ण भारत में ये बाल श्रमिक ज्यादा काम करते हैं। मेरी आंखों में भी पलते हैं मासूम सपने, पेट की भूख तले सपनों को दबा दिया गया। मुझे भी खेलना है खिलौनों के संग, पर किस्मत की लकीरें कुछ ऐसी गड़ी कि मैं खुद एक खिलौना बन गया। तरस खाते हैं लोग मेरी बेबसी पर, लेकिन स्वार्थ मेरे लिए उनके हाथ बांध गया। आज yeh hai india में बस इतना ही, फिर होंगे अगली बार हाजिर किसी और मुद्दे के साथ। नमस्कार।